एक वाणिज्यिक पुनः आपूर्ति मिशन भविष्य के चंद्रमा मिशन के लिए हार्डवेयर का एक महत्वपूर्ण टुकड़ा अंतरिक्ष स्टेशन की ओर बढ़ रहा है और एक अन्य अंतरिक्ष यान गहरे अंतरिक्ष में अपने पंख फैलाने के लिए तैयार हो जाता है। इसके बारे में आपको बताने के लिए कुछ कहानियां हमें nasa से मिलती हैं। पहली अगस्त को नॉर्थरॉप ग्रुम्मन सिग्नस कार्गो अंतरिक्ष यान को हमारी वॉलॉप्स उड़ान सुविधा से अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के लिए लॉन्च किया गया था। सिग्नस का नाम दिवंगत nasa अंतरिक्ष यात्री कानून क्लार्क के नाम पर रखा गया था, जो अंतरिक्ष में चालक दल के लिए बयासी सौ पाउंड से अधिक आपूर्ति और वैज्ञानिक अनुसंधान से भरा था। मुझे स्टेशन करो यूनाइटेड लॉन्च एलायंस की टीमें डीकैचर अल्बामा सुविधा में हैं। हाल ही में हमारे अंतरिक्ष प्रक्षेपण प्रणाली या एसएलएस रॉकेट अंतरिम क्रायोजेनिक प्रणोदन राज्यों को आर्टेमिस तीन के लिए पैक किया गया है। उड़ान हार्डवेयर जिसे कभी-कभी आईसीपीएस बुश शॉट भी कहा जाता है, हमारे कैनेडी अंतरिक्ष की यात्रा के लिए तैयार किया जा रहा था। तर्क तीन मिशन के दौरान अंतिम जांच के लिए केंद्र आईपीपीएस हमारे ओरियन अंतरिक्ष यान के अंदर अंतरिक्ष यात्रियों को चंद्रमा पर भेजने के लिए एक अंतरिक्ष प्रणोदन प्रदान करेगा। इंजीनियरों ने हाल ही में हमारे साइकी अंतरिक्ष यान के लिए सौर सारणी पंख जोड़े हैं। सरणियों का परीक्षण यह सुनिश्चित करने के लिए भी किया गया था कि वे सही ढंग से तैनात हों और फिर अंतरिक्ष यान की तैयारी के लिए एक धातु समृद्ध क्षुद्रग्रह की तैयारी में फिर से बेचा गया, जिसे साइकी भी कहा जाता है, जो मंगल और बृहस्पति के बीच सूर्य की परिक्रमा करता है। विशाल सरणियों को अंतरिक्ष यान को गहरे अंतरिक्ष की कम रोशनी में संचालित करने के लिए आवश्यक शक्ति देने के लिए डिजाइन किया गया है। मिशन को इस अक्टूबर में बड़े पैमाने पर लक्षित किया गया है। nasa में और अधिक जाने कि लड़की स्लैश मानस तेईस विशाल अंतरिक्ष ऐप्स चुनौती के लिए पंजीकरण खुला है। सातवीं और आठवीं अक्टूबर के लिए निर्धारित दो दिवसीय कार्यक्रम सबसे बड़ा वार्षिक वैश्विक हैकथॉन है। इसे दुनिया भर के लोगों को एक साथ आने और मस्सा और अन्य अंतरिक्ष एजेंसियों के खुले डेटा का उपयोग करने के लिए डिजाइन किया गया है। वास्तविक हल करने के लिए पृथ्वी और अंतरिक्ष में विश्व।